Hello friends, welcome back Pooja Attri channel. आज मैं बनाने जा रही हूँ ठेले जैसे पोहे। इसे देखते हैं मैंने किस प्रकार बनाया है। सबसे पहले मैंने 200 ग्राम पोहा लिया है। पोहे को अच्छे से हाथों से वॉश करना है। ऐसा नहीं है कि आप छलनी में डालो और आपका पोहा हो गया। नहीं, पोहे में काफ़ी ज़्यादा मिट्टी होती है। इसे अच्छे से वॉश कीजिए। इसे कम से कम तीन या चार पानी में वॉश कीजिए। जब हमारा पोहा अच्छे से वॉश हो जाएगा तो उसमें हम थोड़ा सा पानी रहने देंगे। फिर उसी समय हम इसमें नमक स्वाद अनुसार पूरा डाल देंगे। अगर आप चीनी डालना चाहें तो वो भी डाल सकते हैं। नमक मिलाकर हम इसे रख देंगे। इस पोहे में ना तो आलू डलता है और ना ज़्यादा तेल, और यह फिर भी सभी को बहुत पसंद आता है, क्योंकि प्याज भी इसमें बाद में डाला जाएगा। जिसको प्याज खाना है वो डाले और जिसको नहीं खाना वो प्याज स्किप भी कर सकता है। फिर हम एक कढ़ाई लेंगे, उसमें एक चम्मच घी डालेंगे। सबसे पहले हम मूंगफली को रोस्ट करेंगे। अगर आपके पास रोस्ट की हुई मूंगफली है तो आप उसका भी यूज़ कर सकते हैं। इसे धीमी गैस पर ही भूनना है। इसे भूनने में कम से कम तीन से चार मिनट लगेंगे। मूंगफली हमारी रोस्ट हो चुकी है। फिर हम एक कढ़ाई लेंगे, उसमें एक चम्मच तेल डालेंगे। फिर हम उसमें जीरा, सरसों के दाने डालेंगे। जब सरसों के दाने चटकने लगेंगे तो मैं उसमें दो कटी हुई हरी मिर्च डालूँगी। फिर इनको मिक्स कर लेंगे। फिर मैं हल्दी डालूँगी और गैस को बंद कर दूँगी और फिर इसमें थोड़ा सा पानी ऐड कर दूँगी। पानी इसमें इसलिए डाला जाता है कहीं से पोहे का रंग सफ़ेद और कहीं से पीला ना नज़र आए। पानी डालने से पोहे का रंग एक जैसा हो जाता है। अब मैं इसमें डालूँगी पोहा और अच्छे से मिक्स कर लूँगी। पोहे वाले इस तरह 10 से 20 किलो पोहा बनाकर रख लेते हैं और प्याज बाद में डालते हैं। अब मैं पोहे को अच्छे से एक मिक्स दे दूँगी। देखो, हल्दी का कलर पोहे में आ चुका है। पोहा हमारा बनकर तैयार हो चुका है। अब हम स्ट्रीट स्टाइल पोहा तैयार करते हैं। अब मैंने इसको एक स्ट्रीट स्टाइल प्लेट में लिया है। उसके अंदर मैंने पहले पोहा डाला, फिर रोस्ट की हुई मूंगफली डाली है। फिर इसमें मैं कटा हुआ प्याज डालूँगी। प्याज कम या ज़्यादा आप अपने टेस्ट के अनुसार ले सकते हैं। अगर आपको ज़्यादा प्याज खानी है तो आप प्याज डाल सकते हैं। आप फिर हरी मिर्च डालिए।
फिर आप उसमें अपनी मनपसंद नमकीन डाल सकते हैं। नमकीन जो भी आपको पसंद हो, आप उसका यूज़ कर सकते हैं। फिर मैं इसमें डालूँगी फ्रेश कटा हुआ हरा धनिया और लास्ट में नींबू का जूस और फिर इनको अच्छा सा एक मिक्स दे दूँगी। लो जी, हमारे पोहे बनकर तैयार हो चुके हैं। है ना स्ट्रीट स्टाइल पोहे। अगर आपको यह पोहे पसंद आए तो मेरे चैनल को लाइक और सब्सक्राइब करना मत भूलना।